Jaipur के शिवदासपुरा थाना इलाके में हुई युवक की हत्या का मामला पुलिस के लिए पहेली बन गया है। घटना को बीते हुए चार दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कातिलों का सुराग नहीं लगा। हालांकि पुलिस ने मृतक की बाइक को भी बरामद कर लिया। हत्यारों ने हत्या करने के बाद बाइक को नाले में फेंक दिया था। पुलिस मामले में करीब पचास लोगों से पूछताछ भी कर चुकी है। हालांकि कई जगह मृतक की जमीन के विवाद को लेकर मामले भी सामने आए हैं। प्रारंभिक जांच में ये सामने आया था कि मृतक के शरीर पर चोट के निशान थे और रस्सी से उसके हाथ और पैर बंधे हुए थे। डी सी पी साउथ अवनीश शर्मा के नेतृत्व में पुलिस टीमें मामले की जांच में जुटी हैं। उन्होंने कहा कि जल्द ही पुलिस पूरे मामले का खुलासा करेगी।
कि मृतक की बहन ने ये कहा कि मेरा भाई यहाँ नौकरी करता है, चौकीदारी करता है और उसको घर आना था लेकिन वो अभी तक आया नहीं। उसकी गुमशुदगी भी दर्ज हुई थी शिवदासपुरा थाना में परसों। फिर कल सुबह सूचना मिली कि एक डेड बॉडी मिली है और उसी के पास जहाँ चौकीदारी करता था उसके नज़दीक एक नाला है, मानिशा नाला का ही एक वहाँ का पोर्शन जो है उसमें एक डेड बॉडी है। तो इसके परिवारजनों को और उनको भी, वो भी पहुँच गए थे, तो आइडेंटिफाई हो गया कि ये वही छाजूराम ही है जिसकी गुमशुदगी दर्ज हुई थी। कल चूंकि बॉडी बरामद होने के बाद आ, उसकी जो स्थिति देखी गई तो स्थिति में उसके हाथ बंधे हुए थे और उसके एक चादर बंद की और पत्थर से, तो इससे स्पष्ट हो गया कि इसका मर्डर किया गया है। तो उसी समय मर्डर में मुकदमा दर्ज कर।